प्यारे बच्चों, गूगल मीट पे आपसे इस चैप्टर के बारे में बात किया था मैं, और मैंने कहा था कि in the hills of Uttarakhand, इसको उत्तरांचल भी कहते हैं, there is a place where there are flowers everywhere and this place is called the valley of flowers. अब देखिए, मैंने आपसे कहा था कि आप एटलस लेके देखिएगा। ये देखिए एटलस है, और ये देखिए ये ग्रीन कलर में ये उत्तर प्रदेश दिख रहा है और ये उत्तराखंड है। पहले ये हिस्सा ये पूरा उत्तर प्रदेश हुआ करता था, बाद में ये टूट के एक अलग प्रदेश बना उत्तराखंड। अब आप जब नक्शा उठाए हैं तो आप देखिए कि उत्तर प्रदेश की सीमाएं किससे किससे लगती हैं। उत्तराखंड से लगती है, उसके बाद हरियाणा से है, हाँ, और ये देखिए राजस्थान से भी लग रही है, मध्य प्रदेश से लग रही है, छत्तीसगढ़ से लग रही है, झारखंड से, बिहार से, और एक देश है नेपाल, उससे भी इसकी सीमा लग रही है। तो उत्तराखंड आपने देखा, इसी को उत्तरांचल भी कहा जाता है। तो यहाँ पर ये valley of flowers है, और इसमें मैंने आपको वीडियो भी भेजा है और बहुत तरह के यहाँ पर रंग बिरंगे फूल होते हैं। तो ये जो फूल की घाटी है, फूलों की घाटी। अब देखिए, अब हम यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये मधुबनी पेंटिंग, इसके बारे में हमने बात किया था, ठीक है। और हमने बताया था कि मधुबनी पेंटिंग क्या है। What is Madhubani painting? It is a folk art. Folk art कहाँ का है? ये बिहार का है। बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है मधुबनी, वहाँ की ये पेंटिंग है, ठीक है। और इसमें आप देख रहे हैं बहुत सारी चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं, ठीक है। तो अगर कोई आपसे पूछे कि मधुबनी पेंटिंग क्या है, तो आप कह सकते हैं कि it is a folk art and it is made on festivals and happy occasions. और कहाँ बनाया जाता है? It is made on walls and courtyard. And what are the things shown? अगर आप इस पिक्चर को आप देखेंगे तो अगर पूछा जाए कि इस पेंटिंग में क्या दिखाया जाता है, तो देखें human beings, birds, animal, trees, flowers, ये सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं।
और इसको बनाया कैसे जाता है? ये चावल का जो पाउडर होता है उसको पेस्ट बनाया जाता है और उसमें रंग मिलाया जाता है। कौन कौन सा? जैसे इंडिगो है, टर्मेरिक है यानी हल्दी, हल्दी का रंग, और फूलों से रंग लेके और ट्रीज का रंग लेके, इनसे लेके बनाया जाता है। इसमें पूरा लिखा भी हुआ है, आप बुक उठा के इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। और इसमें आप देखें, जैसे मैंने आपको काम भी दिया था तो ये आपने कर लिया होगा। तो अब हम थोड़ा सा बात करते हैं, ये तो आपने किया होगा जो काम मैंने आपको दिया था। इसमें देखिए क्या है, grow on trees, grow on bushes, हाँ। उसके बाद तो इसमें आपको बताना है, क्या बताना है कि ट्रीज पर कौन-कौन से ट्रीज हैं जिसमें आपको फ्लावर्स दिखते हैं। तो आप जानते हैं, आप बचपन में भी और नीचे क्लास में भी पढ़ के आए हैं, वन से लेकर के प्लांट के डिफरेंट फॉर्म वो होते, टाइप्स होते हैं, हर्ब्स होता है, श्रब्स होता है, ट्रीज होता है, क्रीपर्स होता है, क्लाइंबर्स होता है, बहुत से पढ़े। तो इसमें पूछ रहा है कि ट्रीज यानी बिग प्लांट्स जो होते हैं, तो ऐसे कौन-कौन से प्लांट्स आप देखते हैं जिसमें आपको फूल दिखाई देते हैं। तो आप कह सकते हैं कि नीम, नीम एक ऐसा पेड़ है जिसमें उसके फूल दिखाई देते हैं। गुलमोहर है, गुलमोहर तो बहुत साफ-साफ दिखता है। ऐसे बहुत सारे पेड़ हैं। बुशेस, झाड़ियाँ, जैसे अब आप देखेंगे कि जो जैस्मिन है वो भी बुश में आता है, रोज़ वो भी बुश में आता है, तो आप लिख सकते हैं रोज़ है, जैस्मिन है। आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रो ऑन क्रीपर्स। क्रीपर्स आप जानते हैं जो ज़मीन पे रेंग जाता है, जिसका स्टेम बहुत मजबूत नहीं होता, सीधा खड़ा नहीं हो सकता है, तो वो क्रीप कर जाता है, ठीक है। तो इसमें आप कह सकते हैं पंपकिन है, गोड है, ठीक है। ग्रो ऑन वाटर, पानी के अंदर जो प्लांट्स होते हैं, हम्म, तो इसमें आप कह सकते हैं लोटस है, वाटर लिली है, ठीक है। ब्लूम ओनली एट नाइट, सिर्फ रात में, तो आप लिख सकते हैं कि रात की रानी है, मूनफ्लावर है, ठीक है। और एक दिया हुआ है bloom in the day and close at night, यानी दिन में वो खिलते हैं, रात को बंद, बंद हो जाते हैं। तो लोटस है, सनफ्लावर है, ठीक है। तो ये इसको आप कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, which flowers can you recognise by their scent even you even with your eyes <clears throat> closed, यानी अगर आपकी आंख पे पट्टी भी बांध दी जाए तो आप उसके सेंट से उसको पहचान सकते हैं। तो ऐसे बहुत से फ्लावर हैं, गेंदा का फ्लावर है यानी मैरीगोल्ड, ठीक है, रोज़ है, जैस्मिन है, उसकी महक से आप बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद which flowers bloom all the year round, तो इसमें आप देखिए एक हिबिस्कस होता है, हम्म, और डालिया है, ये सब पूरे साल भर आपको मिल जाते हैं। Which flowers bloom only in certain months, यानी कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो पूरे साल नहीं खिलते, कुछ महीने खिलते हैं। तो इसमें आपका आ जाएगा रोज़ आ जाएगा, इसमें मैरीगोल्ड आ जाएगा। मैरीगोल्ड भी पूरे साल नहीं खिलता है। अब देखिए हम लोग फ्लावर्स की बात कर रहे हैं तो हमको थोड़ा सा बात करना चाहिए कि फ्लावर्स का यूज़ क्या है, ठीक है, और क्या है फ्लावर, क्या हम बात कर सकते हैं कि किन किन मौक़ों पर, किन किन ओकेजन्स पर आ, फ्लावर्स का यूज़ हम करते हैं। तो हम इसका यूज़ की अगर बात करें तो हम कह सकते हैं कि एक फूड के तौर पर हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कलर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे सेंट हम बनाते हैं, ठीक है, उससे हम बुके बनाते हैं, उससे हम माला बनाते हैं, गार्लैंड, उससे हम गजरा बनाते हैं, डेकोरेशन के काम में लाते हैं, उससे हम मेडिसिन भी बनाते हैं, ठीक है। तो बहुत सारा यूज़ है। तो जैसे हम बात करें कि अगर खाने के तौर पर, तो आप क्या बता सकते हैं कि कौन-कौन से फ्लावर्स हैं जिनको आप फूड के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कचनार है, जैसे पंपकिन का फ्लावर है, जैसे बनाना फ्लावर है, जैसे सहजन का फ्लावर है, इसको आप कर सकते हैं। कलर के तौर पर जैसे मेरीगोल्ड है, जेनिया, टेसू, ये सब कलर के तौर पर हम यूज़ कर सकते हैं। ऐसे बहुत से फ्लावर हैं जिनसे हम सेंट बनाते हैं, जैसे जैस्मिन, रोज़, केवड़ा, ये सब फ्लावर्स ऐसे हैं जिनसे हम सेंट बनाते हैं, ठीक है। और आपने देखा कि हम आ, कोई अतिथि आता है या किसी इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर कोई गेस्ट बन के आता है तो उनकी हम स्वागत जो है वो गुलदस्ता से करते हैं, बुके, हम बुके भी बनाते हैं, माला बनाते हैं, गार्लैंड, गजरा बनाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम फ्लावर से करते हैं। डेकोरेशन में है, डेकोरेशन के तौर पर हम उसको यूज़ में लाते हैं। फ्लावर से मेडिसिन भी बनता है। अब जैसे पुदीना, पुदीने का भी फ्लावर होता है और उससे हम सर्दी ज़ुकाम इन सब चीज़ों का हम उससे दवाई बनाते हैं। नीम के फ्लावर से भी दवाई बनती है, स्किन की जो बीमारियां होती हैं उनमें वो काम आता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग बात करें कि किन किन मौक़ों पर हम फ्लावर्स को यूज़ करते हैं। तो जैसे पूजा, जब आप पूजा करने जाते हैं तो फूल इकट्ठा करते हैं ना, तो पूजा करने के उस पे मैरिज में काम आता है, किसी का welcome करना है तो उसमें काम आता है, आपके घर का उद्घाटन है, घर बना है नया, या कोई दुकान आपने बनाया है चाहे लिया है, उसके उद्घाटन के लिए हमको फूल की ज़रूरत होती है। मेकअप करने के लिए श्रृंगार, श्रृंगार करने में भी हमको फूल की ज़रूरत होती है, ठीक है। डेकोरेशन करने के लिए हमको फूल की ज़रूरत होती है। और जब आप देखते हैं कि किसी का देहांत हो जाता है तब भी फूल यूज़ किया जाता है। तो आप फूलों का, फूलों के बारे में जब आप अध्ययन करेंगे तो जैसे आज हमने अभी बताया है, इन सारी बातों को अपने दिमाग में रखेंगे कि flowers are very very useful for us in our daily life. ये जितनी भी हमने आपसे बात की है वो सब आपके डेली लाइफ से कनेक्टेड है। अब हम आपसे एक बात कर रहे हैं कि देखिए ये ये मधुबनी पेंटिंग है, ठीक है। तो आपको मैं नोट्स भेज भेजूंगा, लेकिन नोट्स में आप क्या करेंगे, ऊपर लिखेंगे अभी पहले नोट्स भेजने के पहले the valley of flowers. तो मैंने आपको काम दिया था ना कि एक पेज पर बहुत सुंदर सा सिर्फ डिफरेंट फ्लावर्स, एक गार्डन बना दीजिए जिसमें डिफरेंट फ्लावर्स हों और उसमें तितली वितली दिखलाइए, ठीक है। सेकंड पेज पर ये आपको करना है, ये इसको बनाना है और ये जो लिखा हुआ है ना, इसको बनाने के बाद इसके नीचे इसको लिखिएगा, ये जो लिखा हुआ है इसको बना लीजिएगा, बहुत सुंदर ढंग से बनाइएगा, बहुत सुंदर, कि आपके पास समय की कमी नहीं है। और उसके नीचे इसको लिखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आगे भी आपको कभी काम आएगा। मधुबनी पेंटिंग एक ऐसी चीज़ है जो बिहार को पूरा रिप्रेजेंट करती है और एक इंडिया में ये एक यूनिक चीज़ है, ये एक तरह का यूनिक आर्ट है in India and it is very very famous.
ठीक है, ये कर लीजिएगा। उसके बाद मैं आपको जो नोट्स भेजूंगा तो उसके बाद नोट्स को आपको लिखना है। तो पहला मैंने कहा एक पेज पर आप ड्राइंग बनाएंगे जिसमें गार्डन होगा, जिसमें डिफरेंट फ्लावर से वो भरा होगा, उसमें कुछ तितलियां भी बना दीजिए। उसके बाद ये ड्राइंग बनाएंगे आप मधुबनी पेंटिंग, उसमें लिख देंगे आप मधुबनी पेंटिंग, और उसके नीचे इसको लिखेंगे, ये जो लिखा हुआ है। इसको करने के बाद जब मैं नोट्स भेजूंगा उस नोट्स को लिखेंगे। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.